पाएं हर खबर सबसे पहले सिर्फ Live Today पर। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
बढ़ते आगे किसान आंदोलन की गूंज पंजाब, हरियाणा, दिल्ली के बाद पश्चिम बंगाल में सुनाई देने लगी है। यहां संयुक्त किसान मोर्चा ने केंद्र की भाजपा सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और दिल्ली में किसान आंदोलन का नेतृत्व कर रहे इस संगठन के नेता बंगाल पहुंच चुके हैं, जो बंगाल के किसानों को भाजपा को वोट ना देने के लिए समझा रहे हैं। किसानों का प्लान है कि भाजपा का बहिष्कार करके सरकार का दम तोड़ा जाए और दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन का नेतृत्व कर रहे किसान नेताओं ने शुक्रवार को कोलकाता में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान उन्होंने बंगाल के किसानों को संदेश दिया कि वे भाजपा का बहिष्कार करें और उसे वोट न दें। बंगाल विधानसभा चुनाव को देखते हुए दो सौ चौरानवे किसान दूतों ने दो सौ चौरानवे विधानसभा क्षेत्रों में अपनी यात्रा शुरू कर दी और रंगारंग जुलूस के साथ ही ये किसान दूत पूरे बंगाल में ट्रैक्टर से यात्रा करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद किसान नेताओं ने कोलकाता के रामलीला मैदान में किसानों के साथ में मीटिंग की। आज rakesh tikait भी बंगाल पहुंच रहे हैं। इस दौरान भारतीय किसान यूनियन के नेता rakesh tikait kolkata और नंदीग्राम में किसान रैली करेंगे। इसके लिए संयुक्त किसान मोर्चा ने भी अपने हाथ कस लिए हैं। सुबह ग्यारह बजे rakesh tikait kolkata में होने जा रही किसान महापंचायत में भाग लेंगे और टिकैत शाम चार बजे नंदीग्राम में केंद्र सरकार की कृषि नीतियों के खिलाफ भाषण देंगे। बंगाल में योगेंद्र यादव, मेधा पाटेकर, हन्ना मुल्लाह, बलबीर सिंह राजेवाल, अतुल कुमार अंजान, अविका साहा, गुरनाम सिंह और राजा राम सिंह, डॉक्टर सत्यनाम सिंह भी शामिल रहेंगे। और दिल्ली से हमारे संवाददाता शंकर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। शंकर, जो किसानों का कृषि बिल के विरोध में आंदोलन चल रहा है वो अब बंगाल चुनाव में भी पहुंच चुका है। rakesh tikait इस वक्त बंगाल पहुंचे हुए हैं और जिन जिन इलाकों में, जिन जिन विधानसभा पर चुनाव होने हैं वहां पर किसानों को कृषि बिल के बारे में बताया जा रहा है और बीजेपी को वोट ना देने की भी अपील की जा रही है।
आ, बिल्कुल धीरेन्द्र, देखें तो बीजेपी को शायद इसी तरीके से एहसास कराने के लिए किसानों ने ये कदम उठाया है, क्योंकि अभी तक देखें सौ दिन से ज्यादा किसान आंदोलन को हो चुके हैं। दिल्ली में लगातार जो है दिल्ली के दहलीज पे किसान आंदोलन कर रहे हैं। दो सौ से ज्यादा इसमें किसानों की शहादत हो चुकी है, यानी कि किसान जो हैं जिनकी मौत हो चुकी है। लेकिन अभी तक इस पूरे आंदोलन को, पहली बात तो ये है कि इसे आंदोलन मानने से ही सरकार इनकार कर रही है। दूसरी बात इसमें धीरेन्द्र ये प्रमुख है, मुख्य है कि इसको सरकार गंभीरता से ले नहीं रही है। इस पे विश्लेषक भी देखिए कहीं न कहीं इस बात की ओर इशारा करते रहे हैं कि सरकार जो है हर चीज को, या अगर पार्टी संगठन देखें, क्योंकि केंद्र में बीजेपी की सरकार है तो जाहिर सी बात है बीजेपी को ही लेकर बात होगी कि जब तक चुनावी अंक गणित पे कोई असर नहीं पड़ता है इस आंदोलन का, तब तक शायद सरकार को इससे चिंता नहीं होगी। और यही कारण है कि किसानों को भी शायद देखें कि ये बात समझ में आई है और एक अच्छा वो मौका देख रहे हैं पश्चिम बंगाल में, क्योंकि वहाँ पे बीजेपी के लिए ना सिर्फ अब नाक का सवाल हो गया बल्कि काफी युद्ध स्तर पे वहाँ पे तैयारी चल रही है। बीजेपी अपनी जीत सुनिश्चित करने के लिए वहाँ पे पूरी तरह से जान लगाई हुई है वहाँ पे। अब ऐसे में किसान जो है वहाँ पे जाकर दो सौ चौरानवे जो विधानसभा है धीरेन्द्र, हर विधानसभा के हिसाब से किसान जो है अपनी बात रखेंगे, जिसकी शुरुआत भी हो चुकी है। और राकेश टिकैत जो कि इस पूरे आंदोलन में एक अब मुख्य चेहरा बन के उभरे हैं और उन्हीं के इर्द गिर्द ये पूरा किसान आंदोलन चल रहा है, तो उनका वहाँ होना बहुत महत्वपूर्ण है। और प्रयास किसानों की तरफ से यही किया जा रहा है कि हर तरीके से बीजेपी को यह एक्सपोज किया जाए कि बीजेपी की ही सरकार है और उसी के गुहार किसान लगा रहे हैं, लेकिन सरकार जो है उनकी बात सुनने को तैयार नहीं है, जिस तरह से आरोप किसान लगाते रहे हैं। हालांकि कई दौर का मीटिंग चला जिसमें कि कई सारे केंद्रीय मंत्री शामिल रहे, खासकर कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर हर मीटिंग में मौजूद रहे और उनके अलावा भी केंद्रीय मंत्री शामिल रहे, लेकिन कोई परिणाम और कोई निष्कर्ष पे वो मीटिंग जो है आज तक नहीं पहुंच पाया है और किसान अभी तक आंदोलन कर रहे हैं और डटे हुए हैं। तो ऐसे में इस चुनाव में जाके ये लोगों को बताना कि बीजेपी को वोट ना करें, तो हो सकता है कि अगर इस चुनाव का परिणाम देखें कि अगर बीजेपी के खिलाफ जाती है तो किसान जो है अपने आंदोलन को और भी तेज करेंगे और भी मजबूत करेंगे और उनके पास एक बड़ा फिर आधार हो जाएगा कि अगर सरकार ने उनकी बात नहीं मानी तो इसका पश्चिम बंगाल में खामियाजा भुगतना पड़ा। धीरेन्द्र।
शंकर, एक और बड़ी अपडेट है दिल्ली से। आज बीजेपी की कार्य समिति की बैठक होनी है चार राज्यों में, क्योंकि विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं। इसको लेकर आज बीजेपी की बड़ी बैठक है, प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में यह बैठक होनी है।
आ, बिल्कुल धीरेन्द्र, देखिए शाम में बताया गया है कि जो हमारे पास सूचना जानकारी आई कि शाम में करीब छह बजे ये सी एस सी की जो मीटिंग मीटिंग होगी केंद्रीय चुनाव समिति की बीजेपी की जो है, तो इसमें निश्चित तौर पे पांच राज्यों में जो चुनाव होने हैं उसमें भी सबसे ज्यादा प्रमुखता जो है एक एक सीट को बहुत ही बारीकी से जांच परख के बीजेपी कैंडिडेट उतार रही है, वो है पश्चिम बंगाल। क्योंकि जैसा कि हमने अभी भी अपने दर्शकों को अपडेट किया है धीरेन्द्र, पश्चिम बंगाल बीजेपी के लिए नाक का सवाल बन गया है। यानी कि पश्चिम बंगाल में बीजेपी हर हाल में चाहती है कि चुनाव वो जीते। आ, आ, हमने देखा भी है कि किस तरह से पश्चिम बंगाल की लड़ाई जो है दिन प्रतिदिन एक नए स्तर पे पहुंचते जा रही है। आ, खासकर नंदीग्राम में जिस तरह से मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ जो हादसा हुआ है, हालांकि ये अभी तक सस्पेंस बना हुआ है। ममता बनर्जी बता रही हैं कि उनके ऊपर अटैक हुआ है, वही बीजेपी इसको नाटक करार दे चुकी है और इसमें चुनाव आयोग ने भी रिपोर्ट तलब किया है। हालांकि मुख्य सचिव की तरफ से इसमें जो देखिए रिपोर्ट दी गई उसे इलेक्शन कमीशन संतुष्ट नजर नहीं आ रहा है। कुल मिला के देखें तो बीजेपी ये जो पांच राज्यों के चुनाव है इसमें प्रमुखता से वो पश्चिम बंगाल को टारगेट कर रही है कि पश्चिम बंगाल का जो ये रन है हर लिहाज से बीजेपी जीतना चाहती है और यही कारण है कि इतने कम समय में देखें एक बार फिर से चुनाव यहाँ पे यानी कि बीजेपी के जो केंद्रीय चुनाव समिति है दूसरी बार बैठ रही है। प्रधानमंत्री मोदी की ही अगुवाई में यहाँ पे वो टीम बैठती है और जैसा कि हमने अपने दर्शकों को अपडेट किया है कि बीजेपी हर हाल में इस चुनाव को जीतना चाहती है। धीरेन्द्र।
जी शंकर, तमाम सारी जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।